छत्तीसगढ़ राज्य का एक ऐसा मंदिर जो यहाँ आने वाले भक्तों की मनोकामना पूर्ति के लिए जाना जाता है, जहाँ भक्तगण अपनी मनोकामना लेकर दूर दूर से मां बमलेश्वरी देवी के दर्शन के लिए आते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको डोंगरगढ़ के मां बमलेश्वरी देवी मंदिर की अद्भुत यात्रा पर ले जाने वाले हैं और इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि कैसे आप मां बमलेश्वरी देवी के समक्ष अपनी मनोकामना रखकर उसे महज साल भर के अंदर ही पूरा करा सकते हैं। मनोकामना पूर्ति के चलते ही डोंगरगढ़ की मां बमलेश्वरी देवी छत्तीसगढ़ के आस्था में एक महत्वपूर्ण स्थान रखती है। दोस्तों, चलिए चलते हैं डोंगरगढ़ के एक अद्भुत सफर पर और हमारा यह सफर नवरात्र के पंचमी के दिन का है, जहां देवी मां के दर्शन के लिए लाखों की संख्या में श्रद्धालु पहुंचे हैं। इस वीडियो में हम दुर्ग से डोंगरगढ़ तक का सफर करते हुए कई आकर्षक स्थल देखेंगे। उसके बाद डोंगरगढ़ की पहाड़ पर स्थित मां बमलेश्वरी देवी के दर्शन करेंगे। ऊपर पहाड़ से संपूर्ण डोंगरगढ़ शहर का मनमोहक दृश्य देखने नवरात्र के दिनों में इस शहर में लाखों की भीड़ आपको देखने को मिलेगी। वहीं नीचे स्थित मां बमलेश्वरी देवी के दर्शन के पश्चात हम यहां लगने वाले विशाल मेले की सैर भी आपको कराएंगे। तो चलिए सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा ले, जिससे हमारी सभी नई वीडियोस आप तक जरूर पहुंचे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shubham और आपका स्वागत है इस वीडियो में। हम छत्तीसगढ़ वासियों के लिए नवरात्र एक सबसे बड़े त्योहारों में से एक है और छत्तीसगढ़ के ही डोंगरगढ़ में विराजित Maa Bamleshwari देवी मंदिर नवरात्र के दिनों में भक्तों की भीड़ से भरा रहता है। इसी के चलते देवी मां के दर्शन के लिए हमारा सफर शुरू होता है छत्तीसगढ़ के ही भिलाई शहर से, जहां भिलाई से निकलकर पद्मनाभपुर के रास्ते हम दुर्ग शहर को पार करेंगे। पद्मनाभपुर में चोपड़ा पैलेस के पास यहां का सबसे आकर्षित द्वार आपको देखने को मिलता है। आगे निकलते ही कुछ ही दूरी पर दुर्ग का भारती कॉलेज देखने को मिलता है। इसके बाद दुर्ग का पुलगांव चौक, जहां अलग अलग दिशाओं से चार रास्ते मिलते हैं। पहला, जिस रास्ते से हम आ रहे हैं, भिलाई शहर का रास्ता। इसके दाहिनी तरफ दुर्ग शहर के लिए रास्ता निकल जाता है। बाईं ओर अंडा, बालोद, दल्ली राजरा और धमतरी। तो वही इस चौक से सीधे निकलकर हम शिवनाथ नदी को पार करते हुए राजनांदगांव की ओर बढ़ेंगे। कुछ समय पहले तक इस रास्ते से सफर करना सबसे बड़ी चुनौती हुआ करता था। हाल फिलहाल अब ऐसा नहीं है। थोड़ा ही आगे बढ़ने से शिवनाथ नदी सेतु मिल जाता है, जहां से सीधा नेशनल हाईवे तिरपन होते हुए राजनांदगांव, तो वही दाईं तरफ स्टेट हाईवे से नगपुरा, जालबांधा और खैरागढ़ पहुंच सकते हैं। अब अगर इस रास्ते से डोंगरगढ़ जाया जाए और शिवनाथ नदी पर ना रुका जाए तो कैसे चलेगा। और हाल के समय में शिवनाथ नदी में बोटिंग भी चालू है। शिवनाथ नदी जो छत्तीसगढ़ की सबसे बड़ी नदियों में से एक है। शिवनाथ नदी से निकलते ही अब आपको रोड्स काफी अच्छी मिलती है और दाईं तरफ बिल्कुल नया नवेला पृथ्वी पैलेस देखने को मिलता है।
अमूमन नवरात्र के दिनों में भारी संख्या में पैदल यात्री दिखते हैं इस रास्ते पर, जो काफी दूर दूर से जैसे बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग, भिलाई और भी कई शहरों से पैदल यात्रा कर मां बमलेश्वरी देवी के दर्शन के लिए डोंगरगढ़ पहुंचते हैं। थोड़ा आगे पहुंचते ही भगवान भोलेनाथ का एक बेहद ही मनमोहक मंदिर देखने को मिलता है, जिसके बाद लगभग पाँच सौ मीटर की दूरी पर दुर्ग शहर पूरी तरह से खत्म होकर यह रोड बाईपास में आकर मिल जाता है। वैसे हर साल नवरात्र में इस हाईवे को वन वे कर दिया जाता है, सिर्फ एक ही तरफ से दोनों ओर की गाड़ियां चलती है, तो वही दूसरी तरफ सिर्फ पैदल यात्रियों के लिए ही रिजर्व रहता है, जिससे पैदल यात्रियों के बीच कोई अनहोनी ना हो। यह वन वे दुर्ग बाईपास से चालू होकर तुमड़ी बोर्ड तक रहता है। फाइनली नेशनल हाईवे पर आते ही दुनिया भर के ढाबे और फैक्ट्रियां देखने को मिलती है। वही सड़क में आगे बढ़ते हुए सोमनी ओवरब्रिज क्रॉस करने के बाद सोमनी टोल प्लाजा आता है। अब यहाँ से गाड़ियों की रफ्तार काफ़ी हद तक स्लो हो जाती है, क्योंकि दोनों ही तरफ से काफ़ी गाड़ियां होने के चलते फोर व्हीलर्स को ओवरटेक ना करने की हिदायत दी जाती है, लेकिन अपने कुछ हैवी ड्राइवर्स कहाँ मानने वाले हैं। कुछ दूर चलते हैं तो टायरों से लदा एक ट्रक दिखता है। अब यहाँ इन टायरों का साइज देखकर मैं तो थोड़ी देर के लिए डर सा गया। भाई साहब, मतलब आप इस टायर का साइज देखिए, किसी ट्रक से भी कितना बड़ा है। तो सोचिए ये टायर जिस गाड़ी में लगता होगा वो गाड़ी कितनी अद्भुत और विशाल होगी। हाल फिलहाल इस ट्रैफिक को पार करते हुए राजनांदगांव की हद में आने वाला दरगाह मिलता है, जहां अमूमन हर समय लोगों का हुजूम रहता है। अब फाइनली छत्तीसगढ़ राज्य की संस्कारधानी राजधानी राजनांदगांव में हम एंटर होते हैं। राजनांदगांव में घुसते ही भगवान श्री गणेश जी का एक आकर्षक मंदिर देखने को मिलता है। वहीं थोड़ी ही दूर पर भगवान भोलेनाथ का एक बेहद ही खूबसूरत मंदिर। अगर आप शाम या रात के समय में इस रास्ते से गुजरते हैं तो इस मंदिर का दृश्य बेहद ही आकर्षक लगता है। लगभग चालीस किलोमीटर चलने के बाद मुझे लगा कि यार सुबह सुबह का समय है तो कुछ हल्का फुल्का खा लिया जाए। तो सर्विस लेन पर आकर अब हम चलते हैं यहाँ के एक मशहूर होटल पर, जहाँ की चाय और पोहा जलेबी लोगों को दूर दूर से अपनी ओर खींचती है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ राजनांदगांव के रामधेन मार्ग के खंडेलवाल होटल की, जहाँ की भीड़ देखकर आपको ये अंदाजा तो हो ही जाएगा कि ये होटल कितना फेमस है। तो हमने फटाफट से पोहा जलेबी ले ली, लेकिन सच में भाई साहब वो पुराना टेस्ट आज मिसिंग लगा। कहीं ना कहीं समय के साथ साथ टेस्ट बदल सा गया है। वैसे ना राजनांदगांव शहर बेहद ही खूबसूरत और साफ सुथरा सा शहर है। राजनांदगांव से निकलते ही दाई ओर कुंवारी माता का मंदिर तो वही बाई ओर बर्फानी धाम मंदिर मिलता है। बर्फानी धाम मंदिर अपने आप में ही एक अद्भुत और विशाल मंदिर है। राजनांदगांव शहर को क्रॉस करते ही हमें इस रोड में महाराष्ट्र से आने वाली इकलौती महाराष्ट्र की एस टी बस दिख जाती है। दरअसल जैसे हमारे छत्तीसगढ़ में ट्रेन लोगों के सफर का एक महत्वपूर्ण अंग है, उसी तरह महाराष्ट्र में ये लाल रंग की एस टी बस लोगों के आवागमन के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। यहाँ से थोड़ा आगे चलते हुए दाईं ओर पर माँ दुर्गा, भोलेनाथ और माँ काली का एक मंदिर मिलता है, जिसका सौंदर्य इतना आकर्षक है कि लोगों को यहाँ रुकने के लिए प्रेरित करता है।
डोंगरगढ़ पहुंचते पहुंचते आपको हर थोड़ी थोड़ी दूर पर कई मंदिर दिखते हैं। उनमें से ही एक यह एक गुरुद्वारा है जहां लोग माथा टेकने जरूर जाते हैं। वैसे यह नेशनल हाईवे आगे नागपुर और लगभग एक हज़ार किलोमीटर दूर मुंबई को भी जोड़ता है। इसके आगे बढ़ते हुए लगभग पाँच सौ मीटर पर ही तुमड़ी बोट गांव से नेशनल हाईवे तिरपन छोड़कर बाईं ओर से मुड़ते ही अब डोंगरगढ़ वन मंडल का क्षेत्र प्रारंभ हो जाता है। तुमड़ी बोट से आगे बढ़ते हुए दाईं ओर पर पड़े इस अंडरब्रिज को पार कर अब हम डोंगरगढ़ की सीमा में आ चुके हैं। इसी रोड से डोंगरगढ़ होते हुए आप खैरागढ़, ढारा, धमधा, बोरतलाव, बालाघाट और गोंदिया भी जा सकते हैं। डोंगरगढ़ जाने के लिए सभी रास्तों में यह रास्ता सबसे खूबसूरत और हरियाली से भरपूर है। हालांकि बीच-बीच में कई गांवों को आपको क्रॉस करना है, जिस वजह से प्रशासन इन गांवों की सीमा में बैरिकेटिंग भी करते हैं। अमूमन होता यह है ना कि लोग बाग इतना खूबसूरत दृश्य और खाली सड़क देखकर ओवर स्पीडिंग करते हैं, जिससे आए दिन इन जगहों पर अनचाही दुर्घटनाएं होती रहती है, जिससे बचने के लिए हर गांव की सीमा पर आपको बैरिकेटिंग देखने को जरूर मिलेगी। आमतौर पर डोंगरगढ़ जाने वाला यह रास्ता आपको खाली ही मिलेगा, लेकिन सैटरडे, संडे और नवरात्र के दिनों में यह रोड गाड़ियों से भरा रहता है। तुमड़ी बोट से आगे निकलते ही आपको मां बमलेश्वरी देवी का मंदिर यहीं से दिखना शुरू हो जाता है। यहाँ से डोंगरगढ़ की दूरी अब भी कम से कम पंद्रह किलोमीटर की है। बिल्कुल साफ सुथरी सी सड़क और काफी सारे मोड़ को पार करते हुए फाइनली अब हम पहुंच चुके हैं डोंगरगढ़ शहर के मुरमुंदा गांव में, जहां से पहला रास्ता Maa Bamleshwari Mandir की ओर जाता है तो वही दाईं ओर का रास्ता डोंगरगढ़ शहर को जाता है। हाल फिलहाल मेरा घर डोंगरगढ़ में ही है तो मैं डोंगरगढ़ शहर का रास्ता चुनता हूँ। डोंगरगढ़ का यह रास्ता पूरी तरह से हरियाली से भरपूर है, जहां हर कुछ देर पर आपको पहाड़ पर स्थित मां बमलेश्वरी देवी का मंदिर भी दिख जाता है। तो फाइनली अब हम डोंगरगढ़ शहर में आ चुके हैं, जहां से माता रानी का एक अद्भुत और विशाल मंदिर आप देख सकते हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कि मां बमलेश्वरी देवी को अर्पित करने के लिए प्रसाद कैसे बंधवाना है। अगर आप कोई मनोकामना पूर्ति के लिए आए हैं तो खास तौर पर आपको माता की एक चुनरी के साथ जोड़ा नारियल और संपूर्ण श्रृंगार से बना चढ़ावा लेना बेहद ही जरूरी है। और इस चढ़ावे में फूल का होना उतना ही जरूरी है जितना आपके अंदर माता के प्रति आस्था का होना है। मैंने चढ़ावा तो ले लिया और फूल जो मुझे मेरे घर पर ही मिल गया, इन सब के साथ मैं निकल पड़ा Maa Bamleshwari देवी मंदिर की ओर। Maa Bamleshwari देवी मंदिर मेरे घर से महज पाँच सौ मीटर की दूरी पर ही स्थित है, जहां से अब आपको खिलौने, पूजा सामग्री और विभिन्न प्रकार के सामानों की दुकानें भी मिलने वाली है। थोड़ा आगे चलने के बाद ही मैं पहुंच चुका हूं मंदिर परिसर में, जहां से अब हम शुरू करेंगे चौदह सौ सीढ़ियों की ऊंची चढ़ाई को और फिर करेंगे मां बमलेश्वरी देवी के दर्शन। इन चौदह सौ सीढ़ियों की यात्रा शुरू होती है श्री हनुमान जी के दर्शन से।
वैसे आप उड़न खटोले का सहारा भी ले सकते हैं, मेरा मतलब लिफ्ट के सहारे भी आप बड़ी आसानी से ऊपर मंदिर तक पहुंच सकते हैं, जिसमें प्रति व्यक्ति सिर्फ सौ रुपए आने और जाने के लिए चार्ज किया जाता है। मंदिर चढ़ते हुए आपको एक बात जरूर खलेगी कि लोग बाग प्रकृति के इतने सुंदर स्थान को भी कैसा गंदा कर सकते हैं। दीवारों पर गुटखे के दाग और यहाँ वहाँ पड़ी हुई पॉलीथीन इसकी सुंदरता में एक दाग का काम करते हैं। हालांकि इस चढ़ाई के दौरान यहाँ आपको वानर सेना के दर्शन आम बात है, जिनसे अपने प्रसाद को बचाने के लिए आपको इनको फल या खाने की कुछ चीजें जरूर देनी होगी। ध्यान दीजिएगा, इन्हें वही चीज खाने को दे जो ये खा सकते हैं। अगर आप फोटो खिंचवाने के शौकीन हैं तो यह जगह आपके बड़े काम की है। इन रास्तों पर बने जंगली जानवरों के ये चित्र ये दर्शाते हैं कि इस पहाड़ी पर कई प्रकार के जंगली जानवर आज भी मौजूद है। जैसे जैसे आप ऊपर चढ़ते जाएंगे, नीचे की ओर डोंगरगढ़ शहर का दृश्य और भी सुंदर होता जाएगा। अब हम उस जगह पर है जहां कुछ ही दिनों पहले तेंदुआ देखा गया था। अमूमन डोंगरगढ़ की पहाड़ियों पर जंगली जानवरों का दिखना आम बात है। संपूर्ण मंदिर की चढ़ाई का मध्य भाग जहां भगवान शिव और उनके नागों से बना एक अद्भुत मंदिर है। जो भी दर्शनार्थी इस मंदिर को पहली बार देखते हैं आश्चर्यचकित जरूर होते हैं। रास्ते में ही आपको विभिन्न प्रकार की दुकानें और यहाँ का प्रसिद्ध रामफल भी मिल जाता है। रामफल जिसे भगवान श्री राम ने वनवास के दौरान खाया था, यह फल शरीर के लिए अत्यंत ही ठंडक का कार्य करता है। इस जगह पर पहुंचकर आप डोंगरगढ़ शहर का बेहद ही खूबसूरत रूप भी देख सकते हैं। अब फाइनली हम मंदिर के आखिरी पड़ाव पर पहुंच गए हैं, जहां से होते हुए मां बमलेश्वरी देवी के दर्शन के लिए आगे बढ़ेंगे। ऊपर आते ही मां बमलेश्वरी देवी के दर्शन से मन को शांति मिलती है। माता रानी के दर्शन कर आपकी जो भी मनोकामनाएं हैं उसे बोलकर यह जोड़ा नारियल का चढ़ावा मां को चढ़ा दे और मनोकामना पूर्ण होने पर फिर से एक जोड़ा नारियल जरूर चढ़ाए। दोस्तों वैसे बहुत से श्रद्धालु ऊपर मां बमलेश्वरी देवी के दर्शन कर ही लौट जाते हैं, लेकिन नीचे स्थित मां बमलेश्वरी देवी का दर्शन भी इतना ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए अब हम आपको ले चलते हैं नीचे स्थित मां बमलेश्वरी देवी के अद्भुत मंदिर की ओर। डोंगरगढ़ के नीचे स्थित मां बमलेश्वरी देवी मंदिर के प्रांगण में हर छह महीनों में नवरात्रि के दौरान मेले का आयोजन किया जाता है। इस दौरान माता के दर्शन और मेले में घूमने के लिए लाखों की संख्या में श्रद्धालु यहां पहुंचते हैं। वहीं नीचे स्थित मां बमलेश्वरी देवी मंदिर जो कि इक्कीस करोड़ की लागत से बनाया गया है, यह मंदिर अत्यंत ही मनमोहक है, जिसकी सुंदरता मात्र से आपका मन मंत्रमुग्ध उठेगा। Maa Bamleshwari Devi मंदिर के प्रांगण में ही श्री राम, श्री हनुमान, राधा कृष्ण और भोलेनाथ के भी मंदिर स्थापित है। वहीं नीचे स्थित मां बमलेश्वरी देवी के दर्शन से मन को शांति मिलती है और आपकी डोंगरगढ़ यात्रा पूर्ण होती है। इसके साथ ही आप कमेंट में जय मां बमलेश्वरी जरूर लिखेगा। मां बमलेश्वरी देवी आप सबकी मनोकामनाएं अवश्य ही पूर्ण करेगी। दोस्तों वैसे आप कौन से शहर से यह वीडियो देख रहे हैं, अपने शहर का नाम कमेंट में जरूर बताना। साथ ही आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा। यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा ले। मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहे। जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।